बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे सामने जो पीसीबी है इसका नंबर है H A double one two four three one dash three six two zero. इस पीसीबी का इस्तेमाल ALTO K ten में किया जाता है। ठीक है, इस बोर्ड को B one के नाम से भी जाना जाता है। तीन कपलर का होता है। ठीक है जी, तो इसके बारे में आज हम थोड़ी सी डिस्कस करते हैं। इसका कॉन्सेप्ट क्या है, काम करने का तरीक़ेकार क्या है इस बोर्ड का। तो इस बोर्ड में ये आपका एम सी यू लगा हुआ है जो five volt and one point five volt, इसको ऑपरेट होने के लिए फाइव वोल्ट और वन पॉइंट फाइव वोल्ट दोनों तरह की सप्लाइयाँ चाहिए होती हैं। इस बोर्ड के अंदर अमूमन इसमें फॉल्ट देखने को मिलता है। ये नैक का एम सी यू होता है, डायोड लगा हुआ है जो रिवर्स में लगा हुआ है। रिवर्स में इसलिए लगा है ताकि जो ऊपर से ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई आएगी, इग्निशन वाली सप्लाई आएगी, बैटरी की तरफ से आएगी, ये डायोड जो है इस बोर्ड के प्रोटेक्शन के लिए, इसकी हिफाजत के लिए, सुरक्षा के लिए लगाया जाता है ताकि बैटरी की तरफ कोई शॉर्टिंग वगैरह हो तो वो शॉर्टिंग इस बोर्ड में ना आए और इसको बचा ले। ठीक है, यहीं पर सैंतालीस वोल्ट का कैपेसिटर लगाया गया है। ये ऊपर से आने वाले ट्वेल्व वोल्ट को स्टोर और फिल्टर कर लेते हैं। इस बोर्ड के अंदर ये एक पावर आईसी इस्तेमाल किया गया है, I C nine eight three. ये पावर आईसी का काम करती है। यहाँ पर इग्निशन सप्लाई आती है, सेंसर को जो रेफरेंस वोल्ट आउट होते हैं वो इससे आउट होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर दो आपके ये मॉसफेट लगे हुए हैं, इनको ये गेट ड्राइव प्रोवाइड कराते हैं ताकि ये अपने आउटपुट निकाल सकें। ये जो मॉसफेट है ये फाइव वोल्ट आउटपुट करता है, ये जो है one point five volt out करता है। ये दोनों सप्लाइयाँ जो हैं वो एम सी यू पे जाती हैं। इसमें से कोई भी एक सप्लाई अगर मिस होती है, कोई सप्लाई आपकी शॉर्ट होती है या वोल्टेज कम आते हैं, तब आपका इस बोर्ड के अंदर चेक लाइट का इश्यू आ जाता है, चेक लाइट नहीं आएगी। एक आईसी ये लगी होती है जो कॉर्नर पर होती है। इस आईसी का काम होता है ये just like work as a system I C. ठीक है, ये सिस्टम आईसी की तरह काम करती है। इसका नंबर होता है आईसी आठ सौ बहत्तर और यहाँ पर फाइव वोल्ट सप्लाई आती है, इसकी ज़रूरत रहती है। ये आपको ये इग्निशन कॉइल को करंट प्रोवाइड करना और तमाम सिस्टम आईसी जैसे इसके अंदर फंक्शन होते हैं। तो ये कुछ इस तरह का बोर्ड है। एक ये भी ध्यान रखें कि यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस लगी है, ये वाली ये वाली तो एक ये और ये, ये तो ये आ, can low can high से इनका ताल्लुक़ होता है। यहाँ पर ज़ीरो ओम का just like as a fuse की तरह ये वर्क करते हैं।
ठीक है, ये ओपन हो जाएगा तो इससे can low can high out होता है, वो ऊपर कपलर तक पहुंच नहीं पाएगा। तो ये छोटी सी डिटेल थी, उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you so much. जो बहुत मुकम्मल और बहुत डीपली जानकारी चाहते हैं और ई सी एम रिपेयर करना चाहते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। न्यू बैच जो है वो बाईस से स्टार्ट होने जा रहा है हमारा, और आप संपर्क कर सकते हैं, बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत बहुत रीज़नेबल फ़ीस है हमारी, फोर डिजिट के अंदर फ़ीस है और वन मंथ का कोर्स रहता है और ऑनलाइन लाइव क्लासेस रहती हैं हमारी। काफ़ी पी डी एफ आपको प्रोवाइड की जाती हैं, आई सी यू की पी डी एफ प्रोवाइड की जाती हैं, पिनॉट्स दिए जाते हैं, डाटा फाइल दी जाती हैं। बहुत मुनासिब फ़ी में बहुत कुछ हमारे यहाँ से और बेहतरीन जानकारी, डीपली जानकारी आपको प्रोवाइड की जाएगी। Thank you so much. जल्द मुलाकात होगी किसी दूसरी वीडियो में। Good luck.